एवरीवन exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। हम बात करने वाले हैं Allahabad University non teaching post recruitment 2024 group C के फोर्थ और फिफ्थ लेवल के जो है सिलेबस को लेकर आप सभी लोग परेशान हैं, उसी के बारे में इसमें डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही आपके कुछ सवाल थे जिसके जवाब भी आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो यदि आपने भी इस भर्ती के लिए अगर अप्लाई किया है किसी भी पद के लिए तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है वीडियो, तो आप इसको देखिए और अगर आपकी इसके बाद भी कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, उसका जवाब आपको नेक्स्ट वीडियो या तो कमेंट सेक्शन में दे दिया जाएगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि सिलेबस के विषय में। तो देखिए, जो कि ग्रुप सी के फर्स्ट लेवल मतलब लेवल वन, लेवल टू, इन ये जो दो कैटेगरी के अंतर्गत जितने भी पद थे सबके जो है सिलेबस जारी किए गए हैं। लेकिन ग्रुप सी की बात करें लेवल फोर और लेवल फाइव, इस पे अभी भी सिलेबस जारी नहीं हुआ है। तो आप लोग यही पूछ रहे थे कि जो level 4th है और 5th है उनके सिलेबस अभी तक जारी नहीं किए गए हैं, उसमें कौन-कौन से पद शामिल है वो भी अभी आपको हम दिखाते हैं। और जिनके अभी सिलेबस नहीं आए हैं तो उनको क्या करना चाहिए, क्या उनके रिटन एग्ज़ाम कंडक्ट होंगे या नहीं होंगे। तो देखिए, लेवल 4 और 5 के रिटन एग्ज़ाम होंगे या नहीं होंगे ये डिसाइड कौन करेगा, यूनिवर्सिटी। जैसे कि अभी भी आपने देखा होगा कि लेवल टू की बात करें या लेवल वन के और भी पदों की बात करें तो उसमें भी किसी को पहले क्लियर नहीं था एग्ज़ाम को लेकर, जब नोटिस आई तभी कंफर्म हुआ कि एग्ज़ाम होगा। तो जो लेवल फोर और फिफ्थ के जो भी अभ्यर्थी हैं, आप सभी लोग वेट करिए, दो चार दिन में आपके भी जो है आ जाएंगे नोटिस, तो ये पता चलेगा कि आपके रिटन एग्ज़ाम हैं या नहीं। लेकिन आप मान के चल सकते हैं 95% की आपके भी पॉसिबिलिटी है एग्ज़ाम होने की। तो आपको करना क्या चाहिए उसके विषय में हम बात करें तो देखिए, जैसे शुरू से बताया गया था कि आपको कुछ सब्जेक्ट ऐसे कॉमन है जो पढ़ना है, जो शुरू से पढ़ते रहे होंगे उनके लिए जो है सिलेबस आने के बाद भी बहुत बर्डन नहीं हुआ होगा, क्योंकि इंग्लिश, हिंदी, जीके, जीएस ये सभी चीज़ें आपको बताई गई थी कि आपको पढ़ना है। तो आपको जो इस समय सिलेबस जारी किया गया है, आप हिंदी, इंग्लिश, जीके, जीएस और रीजनिंग इतनी चीज़ें को पढ़ते रहिए और जैसे ही आपके लिए नोटिस जारी होगी आपको अलग से भी इन्फॉर्म किया जाएगा। लेवल फोर और फाइव, आइए हम देख लेते हैं लेवल फोर और फाइव में कौन-कौन से हैं पोस्ट जो कि अभी शेष रह गए हैं और उनके जो है अभी जो है नहीं आए हैं सिलेबस, उसको पहले दिखाते हैं, फिर आगे हम बात करेंगे इसमें कि आगे जो भी आपकी क्वेरी है उसको। स्क्रीन पे आप देखते चलेंगे, ये आपके विज्ञापन से ही मैंने लिया हुआ है, आप वहाँ पर भी जाके देख सकते हैं। देखिए, लेवल फोर की बात करें और लेवल थ्री, लेवल थ्री के लिए भी अभी नहीं आई हुई है, ठीक है? लेवल थ्री वाले भी कैंडिडेट ध्यान देंगे। लेवल थ्री, लेवल फोर और लेवल फाइव, ये तीन कैटेगरी ऐसी है जिनके लिए विज्ञापन नहीं जारी हुए हैं अभी। किस चीज़ के लिए? सिलेबस के लिए, विज्ञापन नहीं, सिलेबस, ठीक है? असिस्टेंट जो है ड्राफ्टमैन के लिए, ठीक है? उसके बाद आपके डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए, तो जो भी अभ्यर्थी सुन रहे हैं वो ध्यान देंगे, ठीक है? जो कि ड्राफ्टमैन है, ठीक है? ड्राफ्टमैन कम इंस्ट्रक्टर की है, ये सभी जो है लेवल फोर और फाइव के अंतर्गत आ रहे हैं और लेवल थ्री में एक यहाँ पर आपको देखने को मिला है, ठीक। और आगे बात करते हैं लेबोरेटरी असिस्टेंट। लेबोरेटरी असिस्टेंट की जो पद है लेवल फोर के अंतर्गत, उसके लिए भी अभी जारी नहीं किया गया है सिलेबस, और लाइब्रेरी असिस्टेंट की भी जारी नहीं की गई है। लेकिन लेबोरेटरी अटेंडेंट और लाइब्रेरी अटेंडेंट आप दोनों के एग्ज़ाम लेवल वन के अंतर्गत हैं और ये इनकी परीक्षाएँ होंगी। और अभी जितने मैंने पद बताए फिर से सुन लेंगे, लाइब्रेरी असिस्टेंट, लेबोरेटरी असिस्टेंट और और आपके जो है ड्राफ्टमैन कम इंस्ट्रक्टर और ड्राफ्टमैन और आपके डेटा एंट्री ऑपरेटर और असिस्टेंट ड्राफ्टमैन, ये कुछ पद हैं जिनके लिए सिलेबस अभी नहीं बताया गया है। आपके भी सिलेबस जल्द ही जारी हो जाएंगे। आपको बाकी जैसा मैंने बताया उसको पढ़ना है। और सेमी प्रोफेसर असिस्टेंट के लिए भी जो है प्रोफेशनल असिस्टेंट का है लेवल फाइव में, इनके लिए भी अभी जो है आएगा अलग से नोटिस। ये सभी ग्रुप सी के अंतर्गत आएंगे, ठीक है। तो जितने लोग हैं, और एक्सरे टेक्नीशियन का भी देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, तो जो लोग भी हों, इस ये लिस्ट सामने आपको स्क्रीन पे दिख रही है, आप अपने पोस्ट को मैच करा लीजिए कि किस लेवल में आप आ रहे हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसको अच्छे से और अपने मिला लीजिएगा कि आप किस लेवल के अंतर्गत आ रहे हैं, ठीक है। ये मैंने ऊपर से नीचे तक इसको पूरा व्यू करके एक बार दिखा दिया है, फिर से देख लेंगे। लेवल वन और सभी का इसमें दिया हुआ है, ये ग्रुप सी की है, तो level 4th, 5th और थर्ड जो है ये सभी आपके ग्रुप सी के ही पोस्ट हैं और इसी में शामिल हैं, तो आप वो अपना देख लेंगे। उम्मीद कर रही हूँ कि अब आपको इसके बाद कंफ्यूजन नहीं रहेगी कि मेरा सिलेबस आया है कि नहीं आया है। आइए अब आगे दूसरे पहलुओं पे बात करते हैं जो कि महत्वपूर्ण है आपके लिए। ये तो आपको समझ में आ गया है कि किन पदों के लिए पाठ्यक्रम जारी नहीं हुआ है, और आपको ये भी बता दिया गया है कि जो उनके पाठ्यक्रम नहीं आए हैं उनको क्या करना है। और पाठ्यक्रम जो है लेवल फोर, फिफ्थ और यहाँ थर्ड एक पोस्ट है आपके थर्ड के लिए भी, इन सभी के जो है रिटन एग्जाम कंडक्ट होंगे या नहीं होंगे ये डिसाइड होगा नोटिस आने के बाद, लेकिन आपको पढ़ाई करती रहनी है, ठीक है। अब हम आगे आपके क्वेश्चन है जो सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला है, junior office assistant. देखिए ये पद ही ऐसा है कि सबको ये पता था कि स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट तो मस्ट है होना, ठीक है। लेकिन अभी आप देख लीजिएगा जो नोटिस जारी की गई है सिलेबस के अकॉर्डिंग, उसको जो देखेंगे आप ऊपर साफ साफ ऊपर फर्स्ट लाइन में ही लिखा हुआ है नो स्किल टेस्ट कंडक्ट। तो जब इन्होंने लिख दिया है कि कोई स्किल टेस्ट कंडक्ट नहीं होगा तो नहीं होगा स्किल टेस्ट कंडक्ट, ठीक। अभी तो यही है सूचना और यही आपको भी मान के चलना है, इसलिए आपको रिटन एग्जाम पे ध्यान देना है।
लेकिन कुछ अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जो कि पिछली बार दिए थे और किसी कारण से उनका नहीं भी हुआ तो वो लोग कह रहे हैं, नहीं, पिछली बार तो हुआ था तो मेरा होना चाहिए। तो देखिए, जो चीज़ें ऑफिशियल रूप से आई हैं वो आपको बताया जा रहा है, बाकी मानिए या ना मानिए वो आपका काम है, ठीक? तो जो ऑफिशियल है वो अभी तो यही है कि junior office assistant पे कोई भी स्किल टेस्ट कंडक्ट नहीं होगा, ना ही टाइपिंग टेस्ट, ठीक है? आपके सिर्फ रिटन एग्जाम ही कंडक्ट होंगे। ग्रुप सी के हैं junior office assistant level two, ठीक है? अब आगे बात करें, और इसलिए भी आप लोग को कन्फ्यूज़न है कि junior office assistant का पद ही ऐसा होता है कि वहाँ कंप्यूटर का काम है, सब कुछ क्लर्क लेवल की जॉब है, तो हमें कंप्यूटर में स्किल टेस्ट नहीं मांगा है और आपके विज्ञापन में स्पीड भी मांगी हुई थी, इसलिए भी आप लोगों में कन्फ्यूज़न है। तो अभी आपको सिर्फ रिटर्न पे फोकस करना है, ठीक है? डीवी के बाद या कुछ ऐसा प्रोसेस उनको स्टेप नया बढ़ाना होगा तो बताएंगे आपको नोटिस जारी करके। फिलहाल अभी आप सिर्फ रिटर्न पे फोकस करेंगे अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग। अब बात कर लेते हैं कंप्यूटर के प्रश्न आएंगे या नहीं। कुछ ऐसे पद हैं जैसे कंप्यूटर ऑपरेटर हो गया, junior office assistant है और आपके जो लाइब्रेरियन के और भी पद हैं, उन सब में आप लोग पूछ रहे हैं कंप्यूटर आएगा या नहीं। तो देखिए, पूरे पाठ्यक्रम में कहीं पर भी कंप्यूटर का जिक्र नहीं है अलग से, लेकिन जो आपका जीए वाला सेक्शन दिया हुआ है उसमें आप देखे होंगे सारे नाम दिए हैं और आगे देखते जाएंगे, जैसे हिस्ट्री है, जियोग्राफी इस तरीके से है, आगे देखेंगे तो समथिंग और भी कुछ हो सकता है, ठीक है। तो उसमें आपके कंप्यूटर के प्रश्न देखने को मिलेंगे। जीके के सेक्शन में ही दो चार प्रश्न आ सकते हैं, लेकिन अलग से कंप्यूटर डीपली अब पढ़ने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है किसी भी पद के लिए, क्योंकि ऐसा विज्ञापन में नहीं आया था और लेकिन सिलेबस आया है तो उसमें कहीं लिखा नहीं है, ठीक है। तो जो अभी दिया गया है पाठ्यक्रम में, पाठ्यक्रम के अनुसार ही पढ़ें, चाहे एमटीएस के अभ्यर्थी हों, चाहे आप किसी भी पद के लिए हों। उम्मीद करते हैं कि आपने जितने क्वेश्चन पूछे थे आपको सब समझ में आ गया होगा और आप लोग अपने पढ़ाई को फोकस करिए। आपके अन्य जो भी एग्ज़ाम है उसके भी टारगेट करते रहिए, क्योंकि आपके जैसे ही चुनाव कंप्लीट होंगे सभी एग्ज़ाम शुरू हो जाएंगे होने, ठीक है। जून, जून के लास्ट से शुरू हो जाएंगे। आपके यूपी पुलिस कांस्टेबल की जो भर्ती रुक गई थी री एग्ज़ाम, उसका R O A R O re exam उसका होगा, हाई कोर्ट का विज्ञापन देखने को मिलेगा, और आपके junior assistant UP double S C के एग्ज़ाम कंडक्ट होंगे, काफ़ी एग्ज़ाम लगेंगे आपके, ठीक। तो तैयारी का ये मौका है बहुत अच्छा है, इसको छोड़िए नहीं, सब लोग अच्छे से पढ़ते रहिए, ठीक है। जहाँ पे जितनी सीटें होंगे तो उतने ही कैंडिडेट फाइनल, लेकिन आपके लिए भी कोई ना कोई स्पेस कहीं ना कहीं तो होगा ही, तो आप अच्छे से बस पढ़ाई करेंगे, ठीक है। तो उस वीडियो में इतनी ही जानकारी देनी थी। आपकी कोई क्वेरी हो तो आप पूछिएगा, नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। और स्टडी मटेरियल से रिलेटेड चीज़ें आपको कंटिन्यू मिलती रहेंगी। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिलेगा, अपने स्तर से भी, किताबों से, जहाँ से भी आपको पढ़ना है आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। इसके लिए कोई भी मार्केट में स्पेशली बुक अवेलेबल नहीं है। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। जय हिंद।